अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to my YouTube channel VU study with me. Ji students, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। स्टूडेंट, आज की अपनी इस वीडियो में हम CS101 module number 19 discuss करेंगे, रिप्रेजेंटिंग न्यूमेरिकल वैल्यूज़, ठीक है। और मॉड्यूल नंबर 19 टू 25 हम इंशाल्लाह इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इससे पहले के मॉड्यूल्स मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे से समझ आ गई होगी। और आपके क्विज़ कैसे हो रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। इस्लामियात 201 का भी I think आप लोगों का, सॉरी सोशियोलॉजी 101 का भी आप लोगों का I think quiz start हुआ हुआ है, तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के क्विज़ेस कैसे हो रहे हैं। अल्लाह ताला आप सबको बहुत कामयाब करे, आमीन। चलते हैं वीडियो की तरफ। मॉड्यूल नंबर 9 है आपका, The way of representing numeric values using only the digit 0 and 1 is binary notation। ठीक है, binary notation क्या होती है कि जिसमें हम numerical values को रिप्रेजेंट करते हैं 0 में और 1 में। नेक्स्ट है 16 bits can store numeric values। 16 bits uh, कितनी numeric values को स्टोर कर सकता है? ये आपका फर्स्ट वाला इसका आंसर है 65,535। और फार्मूला मैंने ये साथ लिख दिया है कि ये आपका जो आंसर है ये किस तरह से आया है। 2 की पावर n है तो n आपके पास क्या है 16, तो जब आप 2 की पावर 16 करेंगे तो आपके पास ये वाला आंसर आ जाएगा। जी, आपका ये मॉड्यूल बहुत शॉर्ट सा है, बल्कि नेक्स्ट मॉड्यूल्स भी आपके काफ़ी शॉर्ट से हैं, तो जो भी एम सी क्यूज़ थे वो तमाम मैंने इस फाइल में आपके लिए लिख दिए हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, आपका मॉड्यूल नंबर 20 है रिप्रेजेंटिंग Images. इसमें भी जस्ट आपकी एक मतलब एक दो ही कुछ एमसीक्यूज ही आपके I think बने हैं, देखते हैं। In black and white images each pixel is represented as dash bit, example 0 for black and white for sorry 1 for white. अब ये मैंने स्टेटमेंट पूरी लिख दी है, अगर पेपर में आपको मतलब इससे रिलेटेड स्टेटमेंट चेंज करके कुछ एमसीक्यूज पूछा जाता है या ब्लैक एंड वाइट के लिए पूछा जाता है कि वाइट के लिए कौन सा यूज़ करते हैं या ब्लैक के लिए, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और इसका जो आंसर है वो है आपका 1। नेक्स्ट आ जाते हैं dash encoding is use to store colourful colourful images. ये आपका पास्ट एमसीक्यूज में भी आया हुआ है। ठीक है, इसमें से मैंने आपके देखे थे, मुझे जस्ट दो तीन ही नज़र आए तो मैंने कहा मैं यहीं पे ही आपके लिए लिख दूंगी, अलग से मैंने एमसीक्यूज यहाँ नहीं लिखे। Dash encoding is use to store colourful images, इसमें से आपका यही रिपीट हो रहा है जस्ट पास्ट क्विजेज में, आरजीबी। ठीक है, ये आपका आंसर है। उसके बाद आ जाए many display devices printers work on dash concept. ठीक है, यानी कि जो आपकी प्रिंटर्स हैं या बहुत सी डिस्प्ले डिवाइसेस हैं वो किसके कॉन्सेप्ट पे वर्क करती हैं, पिक्सल पे।
उसके बाद है next, eight bits are used instead of one bit to store the shades of greyness. ये इतना इंपॉर्टेंट एमसीक्यू तो नहीं है आपका, बट बन रहा था तो मैंने कहा चले मैं लिख देती हूँ, क्योंकि वही है कि आपके कॉमन एमसीक्यूज़ भी इसमें शामिल हो जाए, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी इसमें शामिल हो जाए, ताकि इंशाल्लाह आपका पेपर ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से आपका इनसे कवर हो जाए, ठीक है। उसके बाद है कैड एब्रीविएशन इज़, इसकी है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। मैंने पहली वीडियोस में भी कहा था, मैं अभी भी आपसे कह रही हूँ कि एब्रीविएशंस आपने बहुत अच्छे से याद करनी है। पेपर में लाजमी थ्री टू फोर एमसीक्यूज तो इसमें से आते हैं, तो आप लोगों ने एब्रीविएशन अच्छे से याद करनी है और आपको डेफिनेशंस भी छोटी छोटी पता होनी चाहिए, ठीक है। नहीं, ये आपके शॉर्ट से मॉड्यूल्स ही हैं, इसलिए शॉर्ट एमसीक्यूज ही बने हैं। नेक्स्ट आ जाए मॉड्यूल नंबर 21 पे, Representing Sound. ये आपका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट इसमें ये एक एब्रीविएशन थी वो मैंने लिख दी है, M I D, I M D, माई डी ये जो भी है, stands for musical instrument digital interface, ठीक है। ये ट्रू है, आपको पता होना चाहिए कि इसकी एब्रीविएशन क्या है। इसके बाद चलते हैं मॉड्यूल नंबर 22 है binary notation. In binary notation, quantity associated with each position is twice the quantity associated with the position to its right. इसके बाद है next, dash is a set of steps to perform a certain task. Algorithm, ये पहले भी I think पिछले मॉड्यूल्स में मैंने आपको इसकी डेफिनेशंस बताई है। ये एल्गोरिथम की आपकी डेफिनेशन है, ठीक है, ये आपने अच्छे से याद करनी है। इसके बाद आ जाए मॉड्यूल नंबर 23 पे। ये जो आपकी डेफिनेशन है ये भी पास्ट में आई हुई है, ठीक है। ये इसमें से जस्ट आपके मतलब हार्डली आपके फोर टू, टू फाइव कुछ इसी तरह आपके एमसीक्यूज, बस ये एक दो जो मैंने यहाँ पे लिख दी हैं यही आपके रिपीट हो रहे थे, इसलिए मैंने अलग से एमसीक्यूज नहीं लिखे। और आपके क्विजेस भी स्टार्ट हैं तो मेरा था मैं जल्दी जल्दी आपको फाइल प्रोवाइड कर दूं ताकि आपकी प्रिपरेशन हो जाए। नेक्स्ट है मॉड्यूल नंबर 23 binary addition. अब इसमें से भी जस्ट आपका एक ही है, binary addition आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस हवाले से कि आपको शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है कि binary addition किस तरह से होती है, तो आपने शॉर्ट लेक्चर लाजमी लेना है, उसमें आपने देखना है कि binary addition किस तरीके से होती है, आगे चल के ये Fraction in binary जो है फ्रैक्शन किस तरीके से होती है, ये आपको लाजमी आना चाहिए, क्योंकि पेपर में इस, इस या तो आपको एमसीक्यूज में पूछा जाएगा, इसी तरह आपको वैल्यूज़ दे दी जाएंगी। जैसे अब ये है binary addition of one and one, ठीक है, अगर सिंपल Addition करें तो ये तो टू बनता है, लेकिन इसकी binary addition जो है वो टेन है। पेज नंबर 63 मैंने रेफरेंस दे दिया है, आप इसका शॉर्ट लेक्चर लाजमी ले लें ताकि आपको पता हो कि binary addition किस तरीके से होती है।
उसके अलावा बाइनरी को डेसिमल में और डेसिमल को बाइनरी में किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं ये भी आपको लाजमी आना चाहिए। इंपॉर्टेंट है दोनों, मैं फिर से कह रही हूँ, पेपर में लाजमी या तो शॉर्ट क्वेश्चन आ जाएगा या एमसीक्यू आ जाएगा, तो आपने अच्छे से देखना है। नेक्स्ट है fraction in binary, module number 24। इसमें देख लेते हैं क्या है। <clears throat> In binary fraction digits on left side represent the whole number, ठीक है, यानी जो आपका लेफ्ट साइड पे वो फ्रैक्शन है, बाइनरी फ्रैक्शन में जो लेफ्ट साइड पे आपका डिजिट होता है वो होल नंबर को रिप्रेजेंट करता है, ये आपकी ट्रू है। इसके बाद है in binary fraction digits on right side represent the fractional part, ये भी आपकी ट्रू है। मैंने फुल स्टेटमेंट लिख दी है ताकि आप फुल से या ये इस टाइप का एमसीक्यू भी आपका पेपर में आ सकता है। अब ये है 10.011 एडेड टू 100.11 प्रोड्यूसेस, इनको अगर ऐड किया जाए तो ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, ये आपका इसका आंसर है। और ये है एडिशन इन फ्रैक्शन। ये अब आपको दोनों एमसीक्यू ज़्यादा अच्छे से तब समझ आएंगे जब आपको एडिशन आती होगी या फ्रैक्शन में एडिशन किस तरीके से होती है, तभी आप इसको सॉल्व कर सकेंगे। और अगर पेपर में इससे रिलेटेड कोई एमसीक्यू आता है तो वो भी आप तब ही सॉल्व कर सकेंगे। जी स्टूडेंट, ये थे आपके मॉड्यूल नंबर 19 से लेके मॉड्यूल नंबर 25 तक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट भी कर दीजिए और जो भी क्यूरी हो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।